हलो बच्चो, पिछले क्लास में हमने वस्तुविनिमे प्रनाली के गुरों की चर्चा की थी इस क्लास में हम वस्तुविनिमे प्रनाली के दोसों की चर्चा करेंगे वस्तुविनिमे प्रनाली में अनिक दोस हैं जैसे कि दोहरे संयोग का भाव जिसके अंतरगत वर्स्तु विन्मै प्रनाली में दो व्यक्तियों को एक दूसरे के आउशक्ताओं को पूरा करने के लिए उस समय तक रुकना पड़ता है जब तक कि वो एक दूसरे से निले नहीं और उन्हें एक दूसरे के आउशक्ता की व ऐसी आवस्था में एक वेक्ति को उस दूसरे वेक्ति के लिए रूखना तब तक पड़ता है जब तक कि दूसरा वेक्ति जो वेक्ति के पास उसकी आवशक्ता की वस्तू है उसे ना मिले और वो उसके सब विनमे करने के लिए तयार ना हो दूसरे इसकी जो सबसे माजपून कठनाईया है वो है धन संचे वस्तू विनमे प्रणाली के अंतरगत हम धन का संचे नहीं कर सकते या संगरहन नहीं कर सकते ऐसा इसलिए बचो क्योंकि वस्तु विनिमे प्रणाली के अंतरकत मुद्रा का कोई स्वरुप नहीं होता जो वस्तुए होती हैं वस्तुए के एवज में विनिमे की जाती है और वस्तुए का संचय नहीं किया जा सकता क्योंकि वस्तुए नासवान होती है और उनका एक जीवन काल होता है तीसरी जो सबसे महत्पुन समस्या है इस प्रणाले में थी वती वस्तुव की अविभाजत्या वस्तुवे अगर विभाज्य है तो उसमें विनिमे करना असान है लेकिन यदि वस्तुवे अविभाज्य है तो ऐसी अवस्ता में एक कंबिर समस से उत्पन हो जाती है मान लेते हैं कि एक व्यक्ति के पास एक गोड़ा है और उसे उसका विने में करना है एक भेड़ों के साथ जो अगले व्यक्ति के पास है तो अब दोनों के बीच में विने में क्या क्या अधार होगा यह तहिक करना बहुत कठीन है क्योंकि दोनों ही वस अस्था में वगति अपना जो तीवर्ता का प्रयोक करेगा और तीवर्ता के आधार पर तय होगा कि कितने भेडों के बदले में एक घोड़े का विन्यमान हो सकता है। लेकिन यह जो विन्यमान होगा वह पूननता होगा क्योंकि एक घोड़े के बदले में साड़े-चार साड़े-पाज भीड़ों का विने में नहीं हो सकता है चौथी जो इसकी महत्वपून कठनाईया है वो है मुल्य का समान्य मापदन्ड जो सबसे बड़ा अभाव पाया जाता है यहां पर्मुल्य का समान्य मापदन्ड पाया जाता है क्योंकि यहां मुद्रा नहीं उपस्तित होती है इसलिए सभी इकायों का समान्य मापदन्ड नहीं होता वस्तुए और सिवाओं को माप सकते हैं लेकिन उनको मापने का आधार, कोई एक हम ये बोल सकते हैं, सर्वभमिक कोई आधार, चुख लब्द नहीं होता, जो आधार होता है, वहाँ व्यक्ति खुद से तै करते हैं। तो यह सईयोक वस होता है कि व्यक्ति की तिव्यत्त अगर अधिक हो यह बहुत दिन के बाद वैसा व्यक्ति मिला हो जो वस्थूको वे звучit वीने में करने और हम उसे तैय नहीं करते हैं बलकि उसकी लागत और विविन्हप्रकार की लागतें तैय करती हैं, बाजार में मांग की यह वस्ता, पुर्थिक वस्ता तैय करती है। यहाँ पर वस्तु ही प्रटानाली में व्यक्ति को गपार करते हैं, उनके बीज में व्यक्ति डोनों ही आपस में तयके करते कि वस्तु उपलप नभी सथाथकर रहाएं बाचवी जो इसकी सबसे बड़ी कचिनाई है वह भावी भुक्तान की कचिनाई इस प्रणाली में हम भावी भुक्तान का कोई सिधान्त नहीं है मतलब अगर कोई अथनी चाहे कि इस वस्तु को हम आज उप्लप्स करें और इसका भुक्तान हम भविश्वें करें तो यह नहीं कर सकता है उसे जो करना है वर्समान स्थिति में ही करना है है तो बच्चों यह हुए हमारी मुदर के अभाव में जो प्रणाली उपस्ति खी उसके दोश अब मुदरा का उदगं क्यासे हुआ इसके ऊपर अगर हम प्रकास डाले तो हम देखेंगे कि मुद्रा का उद्गम चरणवत तरीके से हुआ इसके 6 या 7 चरण है जो आज के दौर में चल रहा है जो सातवा चरण है प्राथम अवस्ता, दुईते अवस्ता, तृती अवस्ता, तृती अवस्ता, पंचम अवस्ता, छटी अवस्ता और सप्रम अवस्ता प्राथम अवस्ता के अंतरगत वस्तु मुद्रा का चलन था वस्तु मुद्रा भी अलग-अलग यूग में अलग-अलग रूप में प्रयोग किया जाता था जैसे कि वस्तु मुद्रा जब आखेट यूग में था तो वह चमड़ा के रूप में था जैसे कि पशू के छाल को या चमडे को मुद्रा के रूप में वैपार में प्रयोग किया जाता था वही वस्तु मुद्रा जब चारा गा यूग में था तो वह जान पशू के रूप में था जैसे गाए, बैल, भैसे, भेड़े इस प्रकार उसे वो मुद्रा मानते थे और उसके अधर पर वैपार करते थे यही अवस्था जब कृषी यूग में था तो त्वरूप जो था मुद्रा का वो अनाच के रूप में था और अनाच को ही मुद्रा के रूप में रोग किया जाता था दूइती अवस्था वो थी जब धातू मुद्रा का उद्गम हुआ धातू मुद्रा मतलब ऐसी मुद्रा जो धातू से बनी हो किरसी यूग में धीरे-धीरे समय के साथ कालांतर में परिवर्टन होता गया दूपों का उत्पादन होने लगा और भविस समय फिर उन धातू से ही विविन प्रकार के वस्थूए बनने लगी फिर ये देखा गया ये धातू में बहुत सारे गुन होते हैंए जैसे इनका आकार समान समान किया जा सकता है यह अपेक्षा कृप दूसरे वस्तूओं के तुलना में कम जगा स्थान लेता है और इसमें दोसों का दोश कम होते हैं और स्वरूप इसका समान होता है तो इसे मुद्रा के रुप में प्रयोग करना उन्हें ज्यादा आसान लगा तो उस काल में वो विविन प्रकार के धातुओं को मुद्रा के रुप में प्रयोग करते थे जैसे लोहा, तामबा, कासा, फीतल, सोना, चांदी, अधि लेकिन सर् प्रिस्ति अवस्था में जिसे हम थर्ड स्टेज कहते हैं इस अवस्था में जो मुद्राएं आई उसे हम कॉइंस कहते हैं या सिक्के कहते हैं ऐसे अवस्ता में प्रचलित था सरवादिक प्रचलित था वह था सिक्के उस काल में राजाओं का सासवों का काल था और वह शारी जो व्यावस्ता तियार्थिक प्रणाली उनके हातों में थी वे क्या करते थे अपने अनुसार से सिक्के अपनी राज्य के अनुसार से अपनी छाप का सिक्का चलाते थे बनाते थे और उसका प्रचलन करते थे अपने राज्य में उनी सिक्कों से सिक्कों को मुद्रा के रूप में प्रयोक किया जाता था और उसी सिक्के के से होता था औ पुरे विश्व में इसी प्रकार की अवस्था थी चौथे यूग में चौथी अवस्था में हम देखेंगे कि पत्र मुद्रा का उद्भव हुआ जब देख जब सिक्को का यूग था उसमें जब वैपार बढ़ने लगा तो क्या हुआ कि जब अधिक मात्रा में रकम ले जा हार और कथी ने क्योंकि वह बहुत वजण हो जाता है इस परिशानी को दूर करने के लिए प्लस इसमें और परिशानी की जबां सीख्रकर करने क्लिए वेपारि AUDIENCE क्यां करते थे किसी समाज के इमानदार और पतिष्टित वक्ति के पास वो मुद्रा रख देते थे और उसके एवज में उनसे लिखवा लेते थे एक प्रमान पत्र जिसे वो ग्रहन कर लेते थे और उस ग्रहन की वे प्रमान पत्र के आधार पर उनका वेपार होता था और वेने में उसी के आधार पर होता था हलाकि ये लिखिक प्रमान पत्र मुद्रा नहीं होता था लेकिन मुद्रा के जगा पे ये एक अस्थाई स्थाननपन के रूप में कारे करता था इसी रूप में धिरे-धिरे पत्र मुद्रा का विकास हुआ ओदगी करण के बढ़ने के परिणाम स्वरों बैंकों की स्थाफना हुए बैंकों के द्वारा मुद्रा निर्गत कराये गए सरकार भीविन प्रकार के सरकार जो है मुद्रा जारी करने लगे और बहुत सारे जग में हम ये देखते हैं कि मुद्रा ही जो प्रमान पत्र लिखित प्रमान पत्र को भाविसे में मुद्रा ही माना गया क्योंकि वो मुद्रा का ही प्रतिनिदित हो करता था अज के दौर में भी मुद्रा का ही प्रतिनिदित हो करता है लिखित प्रमान पत्र में ये लिखा रहता है कि promise to pay मितलब भुख्तान करने का वादा अर्थात यह एक मुद्रा की सरुप में वैवर किया जने वाला, लिखित प्रमान पत्र होता था जहां पर बैंकों के द्वारा लिखा रहाता था, कि भविसमें भुकतान करने का वादा करते हैं, यह वाक्यांस का प्रयोक किया जाता था, अर्थास जिसके वीच में विने में हो रहा है, वो एक्टिव उस कागच के तुक्ड़े को प्रयोक कर रहा है, लिखित रूप से, ल जो मुद्रा की जो उसका जो अमाउंट है उसे वो चुकाएगा इस प्रकार से धीरे-धीरे क्या होने लगा कि जो सबसे महेंगे धातू हुआ कर तर्ची जिसे सोना अफचांदी उसके मुल्ले के बराबर रखे जाने लगे बैंकों में और उसके एवज में यह लिकित प्रम इस प्रकार हुआ कि इसका अपनी आप में जो मौद्रिक या अंकित मुल्य उसका निर्मान लागत से अधिक होता है साक मुद्रा का निर्मान लागत और उसका अंकित मुल्य अलग-अलग होता है साक मुद्रा बैंकों में रकम जमा करने पर प्राप्थी जा सकती है जिस प साक मुद्रा का बहुत सारा स्वरूप होता है जैसे कि हम लोग आज भी प्रयोप करते हैं चेक, बैंक का ड्राफ्ट या बिल ऑफ एक्स्चेंज या विनिमें बिल इत्यादी उसी प्रकार से जो छटी अवस्था हुई वो थी प्लास्टिक मुद्रा जिसे हम कहते हैं प्लास्टिक मनीं पत्र मुद्रा के विकास के बाद साक मुद्रा आई और साथ मुद्रा के विकास के बाद प्लास्टिक मुद्रा आई प्लास्टिक मुद्रा को हम आज के दौर पे क्रेडिल कार्ड और डेविट कार्ड को कहते हैं जिसके नाम से प्रचलित है साथ भी आवस्था जो थी वो थी डिजिटल मुद्रा जो आज के लॉगडाउन के पिरियेड में सबसे ज़्यादा मसूर है वो है आपकी डिजिटल मुद्रा और डिजिटल मनी हम लो कहते हैं जैसे इंटरनेट के थूप पेमेंट करना मुबाइल एप के थूप पेमेंट कर चर्चा करेंगे लेकिन सबसे पहले हमें जानना जडरूरी है कि मुद्रा का मुद्रा सब्द कहां से आये मुद्रा सब्द जो है मनी जो है एक अंग्रेजी शब्द है और यह अंग्रेजी भाषा में प्रयोक कई जाता है लेकिन इसका उधवाव लैटिन भासा के मोनिटा से आया मोनिटा जो है वो रोम की वे देवी हरती है इसे हम नुक गौडेश जुनो के नाम से जानते हैं गोड़ेस जुनो के मंदिर के प्रांगन में रोम की मुद्रा का बुब बनाने का कारे किया जाता था रोम में देवी जुनो को स्वर्ग की रानी माना गया है इस हे तो ही मुद्रा को आम तोर पर स्वर्ग या अनंत का साधन समझा जाता था यहीं वह कारण है जिससे हम लोग जानते हैं कि रोम के मंदिर में मुद्रा निर्मान का कार्य किया जाता था हिंदी भाषा में मुद्रा सब्द का प्रयोग मोहर या चीन के द्वारा भी किया जाता है मुद्रा भाषा की जो अर्च सास्त्र में मुद्रा की जो परिभाषाएं हैं वह दो प्रतार से विभाजित हैं एक परिभाषाएं हुई आपकी संकुचित परिभाषा और दूसरी हुई विस्तृत परिभाषा अगर हम इसे देखे इसे दो भागों में बाटा जा सकता है लेकिन इसके वर्गी करण के आधारपन अगर हम देखेंगे तो इसकी परिभाशाओं का वर्गी करण तीन भागों में होता है पहला है वर्नात्मक या कारिवाहक परिभाशा जिसे हम descriptive या functional definition कहते हैं दूसरी है आपकी वैध्यानिक परिभाशा जिसे हम legal definition कहते हैं और तीसरी है सावान्य सुकृति पर राथारिक परिभाशा जिसे हम definition based on general acceptability कहते हैं सबसे पहली परिवाशा है वर्नात्मक अर्फा कारिवाहक परिवाशा और Descriptive of Functional Definition मुद्रा की वर्नात्मक या कारिवाहक परिवाशा के अंतरगत अगर हम जाएं तो मुद्रा का अर्थ है उसकी कारियों द्वारा हम लिए उसको सपस्ट करते हैं कि मुद्रा का क्या अर्थ है अर्थात कुछ अर्षास्त्रियों ने मुद्रा की कारियों को विविन भागों में बढ़ता हैं किणे से हट्टरे हट ले ब्रिदर्स Hess कने अपने सब्सक्रां में कहा है मुद्रा वह है जो हुद्र का कार्य करती सस्ट करती है इसको एक पिछ में बोलते हट्र ब्रदर्स इन्होंने मुद्रा को परिभाष्पक किया है और इन्हों कुलवन के अनुसार से मुदरा वो है, जो मुल्य का मापक है, और भुकतान का साधन है, परन्तों इन परिभाशाओं में कुछ आलोषनाएं भी बाद में उत्पन हुई, क्योंकि यह परिभाशा पूर्ण परिभाशा नहीं है, मुद्रा के सभी कार्यों का या वरणन नहीं करती है, जैसे कि आलोषना हुए इसकी वाद्यानिक मानेता पर इस परिभाषा देने वाले अर्षस्तियोंने ध्यान नहीं दिया, पतलब इन परिभाशाओं में इसकी वेध्यानितिक मानिताओं के बारे में उचर्चा नहीं की गई है तो दूसरी जो परिभाशा थी वो वेध्यानितिक परिभाशाएं थी वेध्यानितिक परिभाशाएं भी इस मुद्रा के राज जिसी धान पर आधारित है त्योरी अफ म और यह परिभाशा जो है विपिनार्ज सास्त्रियों द्वारा कोशित की है सबसे पहली परिभाशा जो है होट्रे की द्वारा दी गई है होट्रे ने कहा है होट्रे भी होट्रे जो है ऐसे तो वह नैप की ही परिभाशा के अपनाते हैं और उन्हें नैप की परिभाशा को थ of account भी है इस प्रकार यह नहीं परिवाशा से कुछ बहतर है वहीं नहीं अपने मुद्रा को परिभाशित करते हुए कहा है मुद्रा की सिस्टी राच की नियुमों के द्वारा की जाती है इन परिभाशा के भी अलोचनाय हुई और उनकी अलोचनाय इस अधर पर हुई कि इस परिभाशा में सामाने सुकृती की अभेलना की गई है उसकी चर्चा कहने की गई है जो तीसरी परिभाशा भी भविस में आई और तीसरी परिभाशा सामाने सुकृती की अधर पर आई जिसे सैलिंग मैंन ने और जी डी एच कोल ने मार्स प्रोफेशर मार्शल ने प्रोफेशर वालकर ने दिया जिसमें Professor Saligman कहते हैं कि मुद्रा वह वस्तु है जिसे सामाने सुख्रिती प्राप्त है Money is one thing that possesses general acceptability Marshall के सब्दों में कह सकते हैं कि मुद्रा के अंतरगत वे सभी वस्तुय सामिल होती है जो किसी समय विशेश में बिना संदेह और जाज के वस्तुयों तता सिवाओं को खरिदने और खर्चुकाने के सादन के रूप में प्राय प्रचलित होती है Money includes all those things which are at any given time or place generally current without doubt or special inquiry as a means of purchasing communities or services and of differing expenses इस प्रकार से यह सपस्थ है कि मुद्रा की परिभाशाओं का कितने भागों में वरगी करन हुआ लेकिन अगर हम इसे समझना चाहें तो इतने भागों में न समझ कि हम इस तरीके से समझ सकते हैं मुद्रा की एक जो सबसे उचित परिभाशा इस रूप में हो दी जा सकती है कि सामन्य सुक्रिती प्राप्त विदी ग्राह एवग स्वतंत्र रूप से प्रचलित कोई विवस्तू जो विनिमे के माध्यम मुल्य के सामन्य मापक रिन मुगदान का मापदन तथा अर्थ के स अंचय के साधन के रूप में कार करती है वह मुद्रा कहलाती है तो बच्चों हमने यहां मुद्रा के परिवाशाओं के पर चेर्चा किया अब हम पढ़ेंगे मुद्रा के प्रकार जो मुद्रा का बर्गी करण आपको जानकर बहुत आश्चर होगा कि मुर्दा भी मुद्रा भी बहुत प्रकार का होता है मतलब मुद्रा भी अपने अलग-अलग स्वरूपों को लेता है जैसे पहला पूर्णकाय मुद्रा पूर्णकाय मुद्रा का अर्थ होता है ऐसा मुद्रा जो गैर मुद्रिक उद्श के लिए किसी विशेष्ट रूप में उस मुल्य को उतना ही होना चाहिए कि स्वरूप में वो मुद्रा होता है उधरन स्वरूप स्वर्ड मान के समय जिसे हम लोग गोल्ड स्टैंडर्ड करते हैं सोने के सिक्के रजत प्रमान में चांदी के सिक्के जथा द्वीध हातु प्रमान में सोने और चांदी के सिक्के इस प्रकार के मुद्रा का स्वरूप होता था आप इस से हमको यह समझ में आ रहा है कि पूर्ण काय मुद्रा से वह मुद्रा हम कहना चाहते हैं जिसका गैर मौद्रिक उद्देश के लिए किसी वस्तु विसिस्ट के रूपे में मुल ले